आज की इस वीडियम हम देखने होले कि assets क्या होती है और liabilities क्या होती है तो asset यानि ऐसी चीज जिसकी वज़ा से हमें पेशा मिल रहा है उसे बेज कर या फिर उस चीज की मदद से हमें पेशा मिल रहा है तो इसी सारे चीज आती है assets में और liabilities यानि क्या कि एसी चीज जिसकी वज़े से हमारा पैसा जा रहा है तो उस चीज को हम कहते हैं हमारी liabilities तो assets के example है furniture, land, debtors, machinery, etc. तो एसी जारी चीज़ों को हम बेच कर हमें पैसा मिल सकता है और liabilities यानि क्या कि bank, loan, tax, creditors, तो इसी जारी चीज़ों को हमें paid करना होता है यानि उन्हें हमें cash में paid करना होता है तो या पर हमारा पैसा जा रहा है तो यह हमारी liabilities हुई तो यह difference है assets और liabilities में तो asset जाने कि हमें पैसा आ रहा है और liability जाने कि हमारा पैसा जा रहा है तो यहाँ पर यह वीडियो को खतम करते हैं अगर आपके कुछ सवाल ऐसो जाओ तो हमें कमेंट में जरूर बता हूं उसका reply देने की कोशित जरूर करेंगे और हमारे चैनल को जल्दी से subscribe कर लो ताकि आपका account से related video जल्दी से जल्दी मिल सके और bell icon को भी दवा दीजे ताकि हमारे वीडियो की notification आपके पास सबसे पहले पहुच सके